हेलो फ्रेंड्स, मेरी channel Seema kitchen and vlogging में आपका स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ meva gud। यह Janmashtami पर बनाया जाता है, जैसे डिलीवरी के टाइम पे sithora बनता है, ऐसे ही कृष्ण जन्म पर भी यशोदा मैया के लिए sithora बनता है। इसके लिए गुड़ और ड्राई फ्रूट्स का कोई मेजरमेंट नहीं है, आपको जितना कम ज़्यादा लेना है आप उस हिसाब से ले सकते हैं। तो यह हम बना रहे हैं। इसके लिए हमने ड्राई फ्रूट्स ले लिए हैं, काजू, बादाम, किशमिश, गोंद और चिरौंजी और गरी। गरी मेरे घर में ही लगी है, नारियल का पेड़, तो उसी से हस्बैंड ने निकाल दिया है। सूखा नारियल हो गया था, काफ़ी दिन से रखे थे, तो एक गरी के गोले को तो वही हमने काट लिया है। देखिए इस तरह से। और इसमें थोड़े से पिस्ता लिए हैं, गोंद ली है और मखाने लिए हैं। काजुओं को दो दो टुकड़ों में हम काट लेंगे और बादाम भी काट लेंगे दो चार टुकड़ों में, और यह पिस्ता भी काट लेंगे। और चिरौंजी और किशमिश को नहीं काटेंगे और गोंद को भी ऐसे ही सेकना है। अगर गोंद ज़्यादा बड़ी बड़ी है तो उसको तोड़ देना है, फोड़ लेना है। और मखानों को भी हम नहीं काटेंगे, ऐसे ही मखाने को तल लेंगे। सभी कुछ देसी घी में, शुद्ध घी में ही तलना है, फ्राई करना है। देखिए इस तरह से सभी मेवा को हम काट लेंगे। Janmashtami पर यह meva gud ज़रूर बनाया जाता है। कोई कोई मेवा को गुड़ में पाक देता है, बर्फ़ी टाइप से बना देता है, और कोई ऐसे ही खिला हुआ गुड़ बनाता है। और देखिए इसके लिए पोस्ता दाना ले लिया है, गरी काट ली है, और चिरौंजी और किशमिश, काजू बादाम और पिस्ता यह भी सारे काट लिए हैं छोटे-छोटे टुकड़ों में। और अब एक कढ़ाई में घी डाल दिया है, शुद्ध देसी घी डाला है, और उसी में सभी मेवा को हम सेकेंगे। स्लो टू मीडियम गैस में ही सेकना है, तेज़ नहीं करना है। देखिए इस तरह से हम सभी को सेक लेंगे। और आप लोग इस तरह से गुड़ बनाइए, बहुत ही अच्छा गुड़ लगता है, बहुत टेस्टी लगता है। और हमने अब काजू डाल दिए हैं और काजू के साथ ही पिस्ता डाल दिए हैं। पिस्ता हमने ज़्यादा नहीं डाले हैं क्योंकि यहाँ गर्मी होती है, पिस्ते ज़्यादा गर्म होते हैं तो कम ही डाले हैं। आप अपने हिसाब से ज़्यादा कम भी कर सकते हैं। और देखिए यह काजू भी सिक गए हैं तो काजुओं को भी हम निकाल देते हैं। और इसके बाद हम गरी सेकेंगे। गरी को बड़े टुकड़ों में काटा है, आप कद्दूकस भी कर सकते हैं। और अभी बड़े टुकड़े में काटा है, फिर हम इसको ये छोटे टुकड़े में तोड़ देंगे, छोटे-छोटा कर देंगे। और देखिए इस तरह से हम स्लो में ही गरी को भी सेक लेंगे। और आप लोग गुड़ कैसे बनाते हैं ज़रूर बताइए, और आपके यहाँ Janmashtami में गुड़ बनाया जाता है या नहीं, यह भी ज़रूर बताइए। और अब इसमें हम किशमिश को सेक लेंगे। किशमिश भी स्लो गैस में ही सेकना है। देखिए इस तरह से।
और आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो अपने फ्रेंड और रिलेटिव्स में शेयर करिए और आप भी ज़रूर बनाइए। और देखिए यहाँ किशमिश सिक गई हैं तो हम किशमिश को भी निकाल देंगे और अब हम इसके बाद चिरौंजी डालेंगे, चिरौंजी को सेकेंगे। स्लो गैस में ही चिरौंजी को सेकना है, नहीं तो वह जल जाती हैं। और अगर आपके पास कोई ड्राई फ्रूट्स नहीं है तो जो है वो भी डाल सकते हैं, चिरौंजी नहीं है तो स्किप भी कर सकते हैं। अब हमने यह बिना कटा मसाला भी सेक लिया है, इससे हम गुड़ पाक बनाएँगे। तो देखिए हमने बादाम को काटा नहीं है, ऐसे ही सेक लिया है। तो बादाम हम निकाल लेंगे, सिक गई है तो। अब हम इसमें काजू भी डाल देंगे। काजुओं को भी हमने काटा नहीं है, ऐसे ही काजू फ्राई किए हैं। तो देखिए काजू भी फ्राई हो गए हैं तो काजुओं को निकाल दिया है। अब हम गोंद को फ्राई करेंगे और गोंद अगर बड़े साइज़ की है तो पहले उसको छोटा कर लेना है किसी चीज़ से दबा के कूट के। तो यह मेरी छोटी ही है तो हमने इसको छोटा नहीं किया है। और गोंद को इस तरह से घी में सेकना है, थोड़ा दबाते भी जाना है। और अब गोंद सिक गई है तो उसको हमने निकाल दिया है और थोड़ी गोंद और डाल दी है हमने। इस तरह से दूसरे बार की भी सेक ली है और लास्ट की थोड़ी और बची है तो उसको भी सेक के निकाल लेंगे। और देखिए गोंद को सिक जाती है तो इस तरह से वह टूटने लगती है, हाथ से दबाओ तो जल्दी दब जाती है। यही पहचान है कि गोंद सिक गई है। और गोंद, यही गोंद अच्छी होती है जो अच्छे से सिक जाती है। और जो गोंद अच्छी नहीं है वह सिकने से टूटती नहीं है, फूलती नहीं है। तो देखिए यह सभी सिक गए हैं तो थोड़ा सा घी बचा है, काला हो गया, उसी में हमने यह मखाने सेक दिए हैं और मखाने भी सेक के हम निकाल देंगे इस तरह से। देखिए इस, इसी बर्तन में हमने मखानों को निकाल दिया है और यह कढ़ाई को हमने साफ़ कर दिया है। अब हम इसमें दूसरा घी डालेंगे, थोड़ा मखाने बचे हैं तो साफ़ घी और डाल दिया है। तो यह मखाने भी हम सारे सेक लेंगे, मखानों को सेक के निकाल देंगे। और आप लोग गुड़ कैसे बनाते हैं ज़रूर बताइए। और मेरी चैनल में फ़र्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन दबाइए, तो इससे आपके पास नए नए वीडियो के नोटिफिकेशन मिलेंगे, आपको अच्छी अच्छी रेसिपी, अच्छे वीडियो देखने के लिए मिलेंगे और रेसिपी अच्छी सीखने के लिए मिलेंगी। और देखिए मखाने भी इस तरह से सेकना है कि वह हाथों से टूटने लगें। तो मखाने सिक गए हैं तो निकाल दिया है। और अब उसी कढ़ाई में थोड़ा घी और डालेंगे हम, तो इसमें पोस्ता दाना सेकेंगे। पोपी सीड बोलते हैं इसको, खसखस दाना भी बोलते हैं, खसखस भी बोलते हैं। तो इसको पोस्ता दाना को भी हम सेक लेंगे।
और आप वीडियो को पूरा देखिए, स्किप मत करिए, पूरा देखने से आपको पता चलेगा। और वीडियो को लाइक करिए और कमेंट भी करिए, तो इससे हमारा मोटिवेशन बढ़ेगा, नए नए वीडियो लाने का मन करेगा। और देखिए यहाँ पोस्ता दाना भी सिक गया है तो हमने उसको निकाल दिया है और थोड़ा कढ़ाई में ही पड़ा है तो वह हम गुड़ में डाल देंगे। और देखिए सारे मखा, मखाने मेवे सारा ड्राई फ्रूट्स सिक गया है, इस तरह से सेक लेना है। अब हम यहाँ रखते हैं, यह है थाली में रखा है, उससे गुड़ पाक बनाएँगे और इससे हम गुड़ बनाएँगे, खिला हुआ गुड़। तो इसमें नारियल ज़्यादा है, गरी हमने एक साथ ही कर ली थी तो उसको हमने निकाल दिया है और थाली में से हमने गोंद को इसमें बाउल में डाल लिया है और किशमिश भी डाल ली है और चिरौंजी भी डाल ली है, सभी को हमने बाउल में निकाल लिया है और थोड़ा थोड़ा थाली में ही बचा रहने दिया है। और गरी बड़ी बड़ी है तो इसको हम हाथों से तोड़ देंगे और अब इसमें हम गुड़ मिलाएँगे। गुड़ को भी हमने फोड़ लिया है, बारीक कर लिया है, तो इसमें अब हम गुड़ मिला देंगे। गुड़ आप अपने हिसाब से मिला दीजिए, कोई मेजरमेंट नहीं है कितना गुड़ कितना मेवा मिलाना है। हमने मेवा ज़्यादा मिलाया है और गुड़ कम मिलाया है। तो देखिए इस तरह से हमने मिला दिया है। थोड़ा गुड़ और मिला देते हैं, ज़्यादा कम लग रहा था तो, और बड़ा बड़ा गुड़ है थोड़ा तो उसको अलग कर देते हैं। और अब हाथों से अच्छे से मिक्स कर देंगे, मिला देंगे। और यह कढ़ाई में घी और पोस्ता दाना बचा था तो वह भी हमने डाल दिया है और थोड़ा पोस्ता दाना कटोरी से भी डाल दिया है। और इसमें अब हम सौंठ डालेंगे। गुड़ में सौंठ ज़रूर डलती है तो आप ज़रूर डालिए और पोस्ता दाना भी ज़रूर डालिए। बाकी मसाले स्किप भी कर सकते हैं, पर सौंठ और पोस्ता दाना ज़रूर डालना है, उसी से गुड़ का टेस्ट बढ़ता है, अच्छा टेस्ट आता है। और देखिए हमने सौंठ डाल के मिक्स कर दिया है और थोड़े मखाने और डाल देते हैं। मखाने पहले कम डाले थे, अभी ऊपर से और मखाने हमने डाल दिए हैं और सभी को डाल के अच्छे से मिक्स कर दिया है। और आप लोग इस तरह से गुड़ बनाइए, बहुत टेस्टी लगता है, ज़रूर बनाइए। और Janmashtami पर यह ज़रूर बनाया जाता है, इसके बिना Janmashtami अधूरी रहती है। और अब इसमें गुड़ बन गया है, सब मिक्स हो गया है, तो अब इसमें पिघला हुआ घी डाल देंगे। शुद्ध घी ही डालना है, ऊपर से डाल देना है, तो ऊपर से डाला जाता है तो थोड़ा घी का अच्छा टेस्ट आता है। तो देखिए हमने घी डाल के भी अच्छे से मिक्स कर दिया है और देखिए आप कितना अच्छा गुड़ बना है और यह खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है और हेल्दी भी है। गुड़ है, मेवा है, ड्राई फ्रूट्स है, सभी कुछ है इसमें, तो यह हेल्दी भी है। और आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करिए। Thank you for watching.